हेलो दोस्तों, welcome to my channel technical help mk. आज आपको दिखाएंगे Agriculture Water Pump जो खेत की सिंचाई में काम आता है। ये चाइना होंडा बोलकर सभी लोग पहचानता है। तो इसका प्राइस बताएंगे और स्पेसिफिकेशन बताएंगे और आपको चालू करके भी दिखाएंगे, खेत में चला के भी पानी उठा के दिखाएंगे और इसका क्या क्या फैसिलिटी है वो बता देंगे, आज दिखा देंगे। ये चाइना होंडा बोलकर सभी लोग पहचानता है, तो ये लेना ठीक है या नहीं है, कितना दाम है बताते हैं। सबसे पहले बताते हैं, ये चाइना होंडा नहीं है, ये चाइना है। होंडा अलग होता है और चाइना चाइना होता है। तो इसका सबसे कम प्राइस होता है, इसीलिए ज़्यादा चलता है, और होंडा थोड़ा ज़्यादा प्राइस होता है। दोनों प्राइस आपको बताएंगे। तो देखिए, ये सबसे हल्का इंजन होता है, सत्ताईस से अट्ठाईस के जी का होता है, सत्ताईस के जी से अट्ठाईस के जी होता है। और ये केरोसिन से चलता है, पेट्रोल से स्टार्ट होता है। ये वाटर पंप कहीं भी ले जाके सिंगल आदमी आराम से चला सकता है। ये जो पंप है ये तीन इंची सक्शन में देता है और डिलीवरी भी तीन इंची देता है। ये देखिए, C D tiger gold E P thirty K model लिखा है। इसका जो मॉडल है, इसका मॉडल बहुत सारा आता है, इंजन और देखने में सेम रहता है, सिर्फ मॉडल चेंज हो जाता है। देखिए, ये सक्शन जो है पानी टानेगा तीन इंच और देगा जो डिलीवरी है वो भी तीन इंच डिलीवरी देगा। इसका सेल्फ प्राइमिंग पंप है, ऑटोमेटिक ये पानी टान लेता है। यह है गैसोलीन मतलब पेट्रोल का ढाका, और ये है केरोसिन का ढाका, जहाँ पर केरोसिन डालेंगे आप, पेट्रोल से स्टार्ट होगा और केरोसिन से चलेगा। और इसका इंजन है 6.5 HP इंजन इसमें लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। और इक्वल स्टार्ट है, ये हैंडल से टानने से स्टार्ट हो जाता है। और ये है फ्यूल कॉर्क, पेट्रोल में दे के स्टार्ट करना पड़ता है, स्टार्ट हो जाने के बाद केरोसिन में देना पड़ता है, रन ऐसे कर देना होता है। और ये चाइना इंजन है, ये जिसका चल जाता है तो अच्छा चल जाता है, और जिसका नहीं चलता है वो जल्दी से ख़राब हो जाता है। ये है इग्निशन स्विच इंजन स्टॉप करने के लिए, और इसमें ऑयल अलर्ट भी लगा हुआ है, ये ऑयल अलर्ट बताएंगे आपको। और ये है इग्निशन स्विच। तो देखिए, इसका प्राइस बता देते हैं। इसका प्राइस है सात हज़ार चार सौ रुपया, ठीक है, सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड इसका प्राइस है। ये बहुत कम दाम है, इसीलिए ज़्यादातर चलता है। और होंडा इंजन का प्राइस बता देते हैं। देखिए, डब्ल्यू बी के थर्टी होंडा जो वाटर पंप है उसका प्राइस है twenty four thousand Honda water pump का। अप्रॉक्स प्राइस बताया आप लोग को, ये प्राइस हेर फेर हो सकता है जगह के अनुसार, इलाका के अनुसार। और होंडा इंजन ज़्यादा दाम होने के लिए कम चलता है, या चाइना इंजन कम दाम होता है इसीलिए ज़्यादा चलता है, बहुत ज़्यादा इसका सेल है, बहुत लोग इसको खरीदता है। और ये देखिए लॉन्गजिविटी के बारे में बात करें तो होंडा का ज़्यादा लॉन्गजिविटी है, चाइना में इतना लॉन्गजिविटी नहीं है। लेकिन जिसका चल जाता है उसका अच्छा चल जाता है, जिसका ख़राब हो जाता है उसका ख़राब हो जाता है जल्दी से। और इसका जो पानी का कैपेसिटी है, एक मिनट में ये 800 लीटर पानी देगा और होंडा जो है एक मिनट में हज़ार लीटर से ज़्यादा पानी देगा। और इंजन का बात करें तो ये इंजन है वाटर कूल फोर स्ट्रोक इंजन है, 6.5 एचपी का इंजन है और आरपीएम है छत्तीस सौ। और इस वाटर पंप को हम चला के दिखाएंगे, खेत में भी ले जाके आपको चला के दिखाएंगे। तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा है, तो खेत में ले जाके चलाना वीडियो आप देखना चाहते हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करके रखिए। हम जब भी यूट्यूब में अपलोड करेंगे आपको वीडियो मिल जाएगा। उस वीडियो में आपको हम दिखाएंगे पानी का स्पीड कितना है और कितना डिलीवरी लगा सकते हैं, कितना दूर तक पानी जाएगा। तो देखिए अभी इंजन स्टार्ट करने से पहले इसका जो पंप है वाटर पंप, उसमें थोड़ा पानी डाल देते हैं, नहीं तो वाटर सील ख़राब हो सकता है ड्राई स्टार्ट करने पे। और ये है oil alert system. Oil alert मतलब इंजन में ऑयल नहीं रहने से इंजन सीज होने से रुकता है। और इसका जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है साढ़े तीन से चार लीटर होगा और पेट्रोल तीन सौ एम एल लगता है। और ये एक घंटा में 600 से 800 एम एल केरोसिन लगता है। और ये जो पंप है सेल्फ प्राइमिंग पंप है। सेल्फ प्राइमिंग मतलब ऑटोमेटिक ये पानी खींच लेता है, सिर्फ पंप पे पानी रहने से ही होगा। देखिए अब स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टार्ट हो गया, इंजन स्टार्ट हो गया। अब साउंड सुन सकते हैं। तो इसी तरह और होंडा इंजन या चाइना होंडा इंजन का वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए। और चैनल में होंडा इंजन का वीडियो दिया हुआ है, आप जाके देख सकते हैं। तो मेरा वीडियो देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।